इंडिया अलाइंस का सर एक आखडी सवाल बोटी सरकार को क्या आप लोगों खार देखेंगे आने खार के फेक दिये हैं तब भड़ा नितिस्ते प्रेम से मिले आप अब उतर रहे थे हम चढ़ रहे थे सब्कावना उनको भी दे दिये बढ़ाई फिर मोका देंगे आएंगे तो अब आएंगे तब देखेंगे दरवाजा खुला हुआ है नितिजी के लिए क्या खुला ही रहता है दरवाजा में क्या करना चल लेकिन आप लोग तो सब लोग अच्छे से जानते हैं हमारे मुख मं वर्तीजी कैसे वो किसी का सुनना नहीं चाहते है लेकिन फिर भी हमारा महा गड़वन्दन का सरकार था खुद का नहीं था और हम लोग चाहते थे बरे लक्ष क्यों लेकरके तो माफी मांगा ही था कि अब दुबारा गल्ती नहीं करेंगे अब नित्ते में मिल जाएंगे मर जाएंगे लेकिन भाष्पा में नहीं जाएंगे तो हम लोग तो भोले भाले लोग हैं बात जो है समझ में आता है चलो कोई नहीं देश में सप्रदाइश शक्तियों को रोक रहा है जो लोग देश में जहर बोने का काम करते हैं तो इस बार किसी भी कीमत पे चाहे हमको क कितना भी सेना पड़े कितना भी कुर्बानी देना पड़े लेकिन नितीज जी को हम लोग ले करके चलेंगे और दो हजर चौबीश में बीजेपी को मोजी जी को सत्ता से विदकर करने का काम करेंगे पुला है नितीज कुमार के लिए और तेजस्वी आदम ने कहा कि हम हमेशा नितीज कुमार के लिए जहर का घूट पिने के लिए तैयार है और उनको हम अपने साथ रखने के लिए तैयार है वी नितीज कुमार जी को तैय करना है ना इलालु जी को तैय करना है ये आदरिया नितीज बावु को तैय करना है कि भारतिये जंता पाटी के साथ गटवंदन रहेगा कि आरजेडी के साथ नितीजी ने अपनी सारी बात रख दी है पूरे बिहार की जंता को असपस्ट संदेश जा चुका है लालू जी यह जान चुके हैं कि अब हमारा खाता नहीं खुलने वाला है तो इस तरह का चीजों को बोल रहे ह सबाविक है दो भरस्टा चार के प्रतीक बिहार के लुटेरे बिहार की जंता को लूटने वाला और दूसरा देश को लूटने वाला एक साथ घूमेगा देखिए नितीज कुमार जी ने 18 वरसों में लगातार बिहार के विकास के लिए काम किया है और आगे भी वो काम करते रहे हैं दिल्ली में जा रहे हैं आप लोग पार्टी की बड़ी बैठक है बिहार की सियासत को लेकर की भी चर्चा होगी बिहार की भी चर्चा होगी उस बैठक में यह सवबावी के राश्ट्री अस्तर की बैटक है, यह राश्ट्री यह पार्टी है, हम अपने संगटन और आगे के लोकसवाद चुनाओं की तैयारी की बैटक करें.